नमस्कार दोस्तों, कैसे हैं? स्वागत है आप सभी का Best health tips channel में। मैं एमडी खुर्शीद आलम आज फिर नए वीडियो के साथ। दोस्तों, आज के वीडियो में मुंह में जो छाले पड़ जाते हैं उसे हम जीभ का सर्दी भी कहते हैं, उसके उपचार और लक्षण कारण भी बताऊंगा। जी हाँ दोस्तों, आप मेरा वीडियो पूरा देखें। दोस्तों, अभी तक मेरा channel best health tips channel subscribe नहीं किए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बगल में बेल का बटन दिखाई देंगे उसे भी दबा दीजिए ताकि मैं मेरा नेक्स्ट वीडियो जो है आपको सबसे पहले और आसानी से मिल सके। जी हाँ दोस्तों, चलिए दोस्तों अब मैं आपको दवाई का नाम बताता हूँ और कारण उपचार बताता हूँ, लक्षण भी बताता हूँ। जी हाँ दोस्तों, दोस्तों मुंह में छाले मुख्य कारण है कमजोरी होना। जी हाँ दोस्तों, शरीर में कमजोरी होना, कभी कभी हम लोग खान पान में ध्यान नहीं देते हैं तो उसके कारण से मेरे मुंह में छाले हो जाते हैं हम लोग का। जी हाँ दोस्तों, दोस्तों कभी कभी बरस करने से भी छाले पड़ जाते हैं जीभ में। ज़्यादा कस के ब्रश नहीं करना चाहिए हम लोगों को। जी हाँ दोस्तों, ये भी वजह है और छाले मुंह में होने के लिए। जी हाँ दोस्तों, दोस्तों इसका लक्षण जैसे कि आपको अगर कोई भी सब्जी खा रहे हैं, आपको अगर कड़वा लग रहा है, जी हाँ दोस्तों लहर रहा है, तो आप समझ जाइए कि आपको मुंह में छाले हो गए हैं। जी हाँ दोस्तों, इसमें क्या होता है कि जीभ में जो है लाल हो जाते हैं पूरे और थोड़ा थोड़ा सा छोटा छोटा सा घाव जैसा हो जाते हैं, खपा हो जाते हैं। जी हाँ दोस्तों, दोस्तों अगर ऐसा आपको किसी को भी है तो आप ये जो बिकोसूल कैप्सूल जो देख रहे हैं, जी हाँ दोस्तों, बहुत ही अच्छा दवाई है। जी हाँ दोस्तों, ये विटामिन कैप्सूल है, B complex fort vitamin capsule है। जी हाँ दोस्तों, सी दोस्तों ये आपको मात्र दो या चार कैप्सूल लेनी है किसी भी मेडिकल स्टोर से। आप चार ले लीजिए, कोई भी साइड इफेक्ट नहीं है इस दवाई में। आप एक कैप्सूल सुबह खोल के इसके अंदर में है और मुंह में डाल लीजिए और पाँच मिनट बाद आप पानी के साथ उसको अपना घोट लीजिए, पेट पेट के अंदर चले जाए। जी हाँ दोस्तों, और एक कैप्सूल शाम को करनी है, एक कैप्सूल सुबह, एक कैप्सूल शाम को। शाम को भी वैसे ही करना है, कैप्सूल खोल के उसमें पाउडर जैसा दवाई होते हैं उसको मुंह में डाल लेना है, थोड़ा देर मुंह में रखना है, उसके बाद पानी के साथ उसको अंदर ले लेना है। जी हाँ दोस्तों, दोस्तों आप दो दिन मात्र ऐसा कीजिए, वैसे तो एक दिन में हो, जा, हो जाता है पूरा क्लियर, लेकिन आप दो दिन कीजिए, आपका मुंह का छाले जो है ठीक हो जाएगा। मात्र चार कैप्सूल खानी है आपको दोस्तों। और दोस्तों दो रुपया तीन रुपया इसका पीस पड़ता है, कोई ज़्यादा रेट भी नहीं है। जी हाँ दोस्तों, दोस्तों आपको और फल भी खाने होंगे अच्छे अच्छे, जैसे लताम हो गया और आम हो गया। आम तो वैसे मौसमी फल है दोस्तों। दोस्तों आपको सेब हो गया, अनार हो गया, पका पपीता हो गया, ये सब फल आप खाइए, केला हो गया आप खाइए, आपका बहुत जल्द मुंह का छाले दूर हो जाएगा। आप दवाई नहीं भी खाइएगा, अगर अच्छे से फल खाइएगा तो आपका मुंह का छाले दूर हो जाएगा। जी हाँ दोस्तों, अगर फल भी आप खा लिए रेगुलर। दोस्तों आपको दही भी खाने चाहिए, इसमें दही भी बहुत अच्छा काम करते हैं और दूध भी बहुत अच्छे काम करते हैं। जी हाँ दोस्तों, thanks for watching my video.